तो इससे रिलेटेड ट्रिक क्या है कि एमएसडी ने 10 आईपीएल फाइनल खेला, ठीक है। वहीं देखिए 10 हमारा कैसा साउंड कर रहा है, तो 10 हमारा साउंड कर रहा है दसाई नृत्य जैसा, 10 दसाई, ठीक है। वहीं डी से क्या हो जा रहा है, तो डी से हो जा रहा है हमारा दशहरा पर्व, यानी कि दशहरा पर्व में दसई नृत्य किया जाता है, ठीक है। वहीं एस से क्या हो जा रहा है, तो एस पर हो जा रहा है संथाल। दसई नृत्य किस जनजाति में प्रसिद्ध है, तो यह संथाल जनजाति में प्रसिद्ध है। वहीं एम फोर क्या हो जा रहा है, तो एम से हो जा रहा है मेल, यानी कि दसई नृत्य मेल डोमिनेटेड यानी कि पुरुष प्रधान नृत्य है। जैसे कि छऊ नृत्य का प्रदर्शन आईपीएल के फाइनल में किया गया था। किस आईपीएल के फाइनल में, तो 2022 के आईपीएल के फाइनल में किया गया था। देखिए ये करंट डाटा है और ये डाटा आपको कोई भी बुक में नहीं मिलेगा, ठीक है। jharkhand gk trick में आपका स्वागत है दोस्तों। आज हम लोग jharkhand art and culture से झारखंड के प्रमुख लोक नृत्य को ट्रिक की सहायता से याद करेंगे। बेसिकली ट्रिक से हम लोग उस नृत्य से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को याद करेंगे जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तथा अंत में हम लोग 2012 से अब तक जितने भी प्रश्न इस टॉपिक से रिलेटेड पूछे गए हैं उसे भी हम लोग लास्ट में ट्रिक की सहायता से करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग झारखंड के लोक नृत्य को ट्रिक की सहायता से पढ़ते हैं। जैसे कि एक वर्ड है खेलना, खेलना, ठीक है। एक वर्ड है खेल, ठीक है। एक वर्ड है खेल, एक वर्ड है खेलना, और एक वर्ड होता है खेलेक। क्या होता है एक वर्ड? खेलेक। तो झारखंड में नृत्य को खेलना, खेल और खेलेक भी कहा जाता है, ठीक है। इस पॉइंट को भी आप नोट डाउन कर लें, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग और सबसे इंपॉर्टेंट छऊ नृत्य से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ट्रिक की सहायता से याद करते हैं। जैसे कि एक टीचर कथा सुना रहे थे तेज धूप में, फिर स्टूडेंट कहता है कि सर थोड़ा उधर चलिए, केले का पत्ता का साइज बड़ा होता है, केले का पत्ते का मुखौटा बनाएंगे और उससे हम लोगों को अच्छा छाव, अच्छा छाया मिलेगा, क्योंकि केले का पत्ता का साइज बड़ा होता है। तो वही इससे रिलेटेड ट्रिक हो जाता है कि सर केले के पत्ते का मुखौटा अच्छा छाया देगा, सर केले के पत्ते का मुखौटा अच्छा छाया देगा। अब देखिए हम लोग इस ट्रिक की सहायता से छऊ नृत्य से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कैसे याद रख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे छाया हमारा साउंड कैसा कर रहा है, तो छऊ जैसा, छऊ नृत्य जैसा, ठीक है। वही मुखौटा से हो जा रहा है मुखौटा, मुखौटा कहें मास्क कहें, ठीक है। तो छऊ नृत्य मुखौटा पहनकर किया जाता है, ठीक है। वहीं सर केले से साउंड आ रहा है हमारा सरायकेला, सर केले से कैसा साउंड आ रहा है, तो सरायकेला जैसा साउंड आ रहा है। तो छऊ नृत्य का जन्म कहाँ से हुआ है, तो सरायकेला में, और यहाँ से कई बार एग्जामों में प्रश्न पूछा जा चुका है, ठीक है। तो इसे आप जरूर याद रखें। तो हम लोगों ने इस ट्रिक की सहायता से कितने पॉइंट्स को देखा, तो छऊ नृत्य जो है वह कैसे किया जाता है? तो वह मुखौटा मास्क पहनकर किया जाता है, जैसे कि आप चित्र में देख पा रहे हैं, ठीक है। और छऊ नृत्य का जन्म कहाँ से हुआ है? तो छऊ नृत्य का जन्म हमारे सरायकेला जिला से हुआ है, ठीक है। वहीं छऊ नृत्य कैसा नृत्य है? तो यह पुरुष प्रधान नृत्य है और इस नृत्य में कथाओं का मंचन किया जाता है, ठीक है। वहीं इस नृत्य का विदेश यानी कि यूरोप में सर्वप्रथम प्रदर्शन 1938 में सरायकेला के राजकुमार सुधेंदु नारायण सिंह ने करवाया था, ठीक है। इस नृत्य का प्रदर्शन महात्मा गांधी के समक्ष भी 1941 ईस्वी में किया गया था। वहीं इस नृत्य से रिलेटेड और कुछ पॉइंट्स को हम लोग नोट डाउन करते हैं, जैसे कि छाऊ नृत्य की तीन शैलियां हैं। एक तो हमारा सरायकेला हो गया जो कि झारखंड में है, वहीं एक हो गया हमारा मयूरभंज जो कि उड़ीसा में है, और वहीं एक हो गया हमारा पुरुलिया जो कि पश्चिम बंगाल में है, ठीक है। वहीं छाऊ नृत्य से रिलेटेड एक और पॉइंट है, जैसे कि पुरुलिया शैली नृत्य को 2010 में यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत नृत्य में शामिल किया गया है, ठीक है, इसे भी आप याद रखें। वहीं छऊ नृत्य से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को और देख लेते हैं हम लोग, जैसे कि इसके दो भेद हैं, छतियार श्रेणी, जिसे कई बुकों में आपको हथियार श्रेणी भी लिखा हुआ मिल सकता है, ठीक है। तो छतियार श्रेणी इसमें वीर रस की प्रधानता होती है, वहीं काली भंग श्रेणी इसमें श्रृंगार रस की प्रधानता होती है, ठीक है। वहीं अगला पॉइंट्स है, जैसे कि इस नृत्य शैली के संरक्षण के लिए दो संस्थान स्थापित किए गए हैं। एक 1960 में राजकीय छऊ नृत्य कला केंद्र जो कि सरायकेला में है, वहीं 2011 में मानभूम छऊ नृत्य कला केंद्र सिल्ली, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको इससे रिलेटेड याद रखना है, क्योंकि छऊ नृत्य jssc cgl exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे कि छऊ नृत्य का प्रदर्शन आईपीएल के फाइनल में किया गया था। किस आईपीएल के फाइनल में? तो 2022 के आईपीएल के फाइनल में किया गया था। देखिए ये करंट डाटा है और ये डाटा आपको कोई भी बुक में नहीं मिलेगा, ठीक है। इसलिए इस टॉपिक को थोड़ा ध्यान से पढ़ें, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आने की ज़्यादा संभावनाएं बन जाती है। जैसे कि यहाँ से प्रश्न पूछने की क्या संभावनाएं बन सकती है कि आईपीएल 2022 के फाइनल में जो छऊ नृत्य का प्रस्तुतिकरण किया गया था वह किस स्टेडियम में किया गया था? तो किस स्टेडियम में किया गया था? तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम में किया गया था, ठीक है। ये नाम आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। और यह अहमदाबाद गुजरात में आईपीएल 2022 का समापन समारोह था, ठीक है। वही आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं कि सात छऊ कलाकारों को जो पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किए गए हैं, कौन-कौन है? तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे राजकुमार सुधेंदु नारायण सिंह, जिसे उन्नीस में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वहीं अगला है हमारा केदारनाथ साहू, जिसे 2005 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वहीं अगला है श्यामचरण पति, जिसे 2006 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वहीं अगला कौन है तो मंगलचरण मोहंती या मंगलचरण पति, ठीक है, जिसे 2009 में छऊ नृत्य से रिलेटेड पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वहीं एक है मकर ध्वज दरोगा, जिसे 2011 में छऊ नृत्य से रिलेटेड पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वहीं एक है पंडित गोपाल प्रसाद दुबे, जिसे 2012 में छऊ नृत्य से रिलेटेड पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और वहीं लास्ट शशधर आचार्य, जिसे 2020 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और शशधर आचार्य, यह नाम आपको जरूर याद रहना चाहिए क्योंकि यह एग्जाम में आने जैसा पॉइंट है, ठीक है। अब इन सात छऊ कलाकार के नाम को जिन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है, उनके नाम को हम लोग ट्रिक की सहायता से याद करेंगे, ठीक है। ट्रिक क्या है हमारा, तो ट्रिक है मंगल के शाम को राजकुमार केदारनाथ गया ध्वज लेके और आचार्य पंडित से आशीर्वाद लिया। कब गया तो मंगल के शाम को गया। कौन गया तो राजकुमार गया। कहां पे गया तो केदारनाथ गया, ध्वज लेके और आचार्य पंडित से आशीर्वाद लिया, ठीक है। वहीं मंगल हमारा कैसा साउंड कर रहा है तो मंगल से हो जा रहा है हमारा मंगल चरण पति, जिन्हें 2009 में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ठीक है। वहीं शाम से हो जा रहा है हमारा श्याम चरण पति, जिन्हें 2006 में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। वहीं राजकुमार से हो जा रहा है राजकुमार सुधेंदु नारायण सिंह, राजकुमार राजकुमार सुधेंदु नारायण सिंह एक जैसा साउंड है, जिन्हें उन्नीस सौ इक्यानवे में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ठीक है। वहीं केदारनाथ से क्या हो जा रहा है तो केदारनाथ हमारा साउंड कर रहा है केदारनाथ साहू जैसा, केदारनाथ केदारनाथ साहू। तो केदारनाथ साहू को 2005 में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये उन कलाकारों के नाम हैं जिन्हें छऊ नृत्य से संबंधित पद्मश्री अवार्ड मिला है, ठीक है। वहीं ध्वज हमारा साउंड कर रहा है मकर ध्वज जैसा, ध्वज मकर ध्वज, ठीक है, यानी कि मकर ध्वज दरोगा को 2011 में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था। वहीं आगे देखिए आचार्य, और आचार्य हमारा साउंड कर रहा है शशधर आचार्य, ठीक है। तो शशधर आचार्य को 2020 में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ठीक है। वहीं पंडित से हो जा रहा है पंडित गोपाल प्रसाद, पंडित पंडित गोपाल प्रसाद, जिन्हें 2012 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो ये थे सात वो कलाकार जिन्हें छऊ नृत्य से संबंधित पद्मश्री पुरस्कार मिले हैं। ठीक है, हम लोगों ने याद कैसे किया, तो इससे रिलेटेड ट्रिक क्या था कि मंगल के शाम को राजकुमार केदारनाथ गया ध्वज लेके और आचार्य पंडित से आशीर्वाद लिया। ठीक है, वहीं मंगल से हो जा रहा है मंगल चरणपति, शाम हमारा साउंड कर रहा है श्याम चरण जैसा, यानी कि श्याम से हो जा रहा है श्याम चरणपति। वहीं राजकुमार से हो जा रहा है राजकुमार सुधेंदु नारायण सिंह, जिन्हें उन्नीस सौ इक्यानवे में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था और जिन्होंने उन्नीस सौ अड़तीस में विदेश में भी इस नृत्य का प्रदर्शन करवाया था। ठीक है, वहीं केदारनाथ से हो जा रहा है केदारनाथ साहू, जिन्हें दो हज़ार पाँच में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वहीं ध्वज से हो जा रहा है मकर ध्वज, ध्वज मकर ध्वज एक जैसा साउंड है, तो मकर ध्वज को भी दो हज़ार ग्यारह में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। वहीं आचार्य से हो जा रहा है शशधर आचार्य, आचार्य शशधर आचार्य, जिन्हें दो हज़ार बीस में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। वहीं पंडित से हो जा रहा है पंडित गोपाल प्रसाद दुबे, जिन्हें दो हज़ार बारह में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो ये थे हमारे सात कलाकार जिन्हें छऊ नृत्य से संबंधित पद्मश्री पुरस्कार मिले हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोगों का छऊ नृत्य से संबंधित सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स खत्म होते हैं। अब आगे हम लोग झारखंड के अगले लोक नृत्य पाइका नृत्य से संबंधित पॉइंट्स को ट्रिक की सहायता से याद करते हैं। जैसे पहले राजा महाराजाओं में जब युद्ध होता था तो सैनिक के हाथ में ढाल तलवार हुआ करता था, बंदूक वगैरह तब नहीं आए थे। ठीक है, तो सैनिक का एक वेशभूषा हुआ करता था जिससे युद्ध में यह पता लग सके कि यह मेरा सैनिक है। ओके, तो ढाल तलवार सैनिक वेशभूषा होना जरूरी होता था युद्ध के लिए। ठीक है, तो यदि कोई गरीब राजा युद्ध करना चाहे तो उसे पाई पाई जोड़कर सैनिक के लिए वेशभूषा ढाल तलवार खरीदना जरूरी हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि युद्ध के लिए ये सब बहुत ही जरूरी होते हैं। ठीक है, तो इससे रिलेटेड हम लोगों का ट्रिक है कि पाई पाई जोड़कर युद्ध के लिए राम ने रूस से सैनिक वेशभूषा खरीदा। कैसे खरीदा? तो पाई पाई जोड़कर युद्ध के लिए राम ने रूस से सैनिक वेशभूषा खरीदा। ठीक है, वही देखिए पाई पाई हमारा कैसा साउंड कर रहा है, तो पाई पाई से हो जा रहा है पाई का नृत्य। ठीक है, और वहीं युद्ध से हो जा रहा है युद्ध, यानी कि इस नृत्य को युद्ध की संज्ञा भी दी जाती है। ठीक है, वहीं राम ने रूस से, यानी कि रामदयाल मुंडा ने रूस में इस नृत्य का मंचन किया था। ये भी एक पॉइंट यहां से निकल के आता है, ठीक है। वहीं सैनिक वेशभूषा से पॉइंट निकल के क्या आ रहा है, तो यह नृत्य कैसे किया जाता है, तो सैनिक वेशभूषा में किया जाता है। ढाल तलवार पूरा सैनिक वेशभूषा में यह नृत्य किया जाता है, ठीक है। तो ये ट्रिक से हम लोगों ने कौन कौन से पॉइंट को याद किया कि पाइका नृत्य जो होता है, इस नृत्य को युद्ध की संज्ञा दी जाती है, ठीक है। वहीं राम ने रूस से क्या हो गया, तो राम दयाल मुंडा ने रूस में इस नृत्य का मंचन भारत महोत्सव में किया। वहीं सैनिक वेशभूषा क्या हो गया, यानी कि इस नृत्य को करने के लिए सैनिक वेशभूषा की जरूरत पड़ती है, यानी कि सैनिक वेशभूषा में यह नृत्य किया जाता है। ढाल तलवार हाथ में होना जरूरी होता है, यानी कि सैनिक वेशभूषा में यह नृत्य किया जाता है। तो इससे यह अनुमान लगाया जा सकता है कि यह नृत्य पुरुष प्रधान नृत्य होगा। यह पुरुष प्रधान नृत्य के साथ साथ यह नृत्य सामूहिक नृत्य है। वहीं इसमें नर्तक रंग बिरंगे कलगी लगी या मोर पंख लगी पगड़ी पहनते हैं, ठीक है। यानी कि नाचने वाला जो होता है वह रंग बिरंगी कलगी लगी मोर पंख लगी पगड़ी इस नृत्य में पहनते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है। वहीं पाइका नृत्य को सदान एवं आदिवासी समुदाय में अतिथियों के स्वागत या शोभा यात्राओं में इस नृत्य की प्रस्तुति की जाती है। तो ये थे हमारे पाइका नृत्य, और पाइका नृत्य से संबंधित हम लोगों ने सारे महत्वपूर्ण पॉइंट्स को ट्रिक की सहायता से याद कर लिया। ट्रिक क्या था कि पाई पाई जोड़कर युद्ध के लिए राम ने रूस से सैनिक वेशभूषा खरीदा। पाई पाई से हो जा रहा था पाइका नृत्य और युद्ध से हो जा रहा था युद्ध, यानी कि इस नृत्य को युद्ध की संज्ञा दी जाती है। वहीं राम ने रूस से क्या हो गया, यानी कि रामदयाल मुंडा ने रूस में इस नृत्य का मंचन भारत महोत्सव में किया था। वहीं सैनिक वेशभूषा में यह नृत्य किया जाता है। वहीं यह नृत्य पुरुष प्रधान तथा सामूहिक नृत्य है और इसमें नर्तक जो होता है, नाचने वाला जो होता है, रंग बिरंगी कलगी लगी मोर पंख लगी पगड़ी पहनते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और झारखंड के अगले लोक नृत्य डमकच नृत्य से रिलेटेड सारे पॉइंट्स को हम लोग ट्रिक की सहायता से याद करते हैं। तो जैसे कि आपने देखा ही होगा कि डम डम ढोल की आवाज़ सुनते ही महिलाएं शादी विवाह में नाच उठती है। तो इससे रिलेटेड हमारा ट्रिक क्या हो जाता है कि डम डम ढोल सुनते ही महिलाएं शादी विवाह में नाच उठती है, ठीक है। वहीं डम डम हमारा कैसा साउंड कर रहा है, तो डम डम से हो जा रहा है डमकच नृत्य। वहीं ढोल से हो जा रहा है ढोल, यानी कि डमकच नृत्य को ढोल, मादर, सहनाई, करताल आदि वाद्य यंत्रों को बजाकर किया जाता है, ठीक है। वहीं आप आगे देख पा रहे होंगे महिलाएं, महिलाएं से आप समझ सकते हैं कि यह नृत्य स्त्री प्रधान नृत्य है, ठीक है। वहीं शादी विवाह से क्या हो जा रहा है, तो शादी विवाह से हो जा रहा है कि यह नृत्य शादी विवाह का नृत्य है, यानी कि शादी विवाह के अवसर पर यह नृत्य को किया जाता है। तो इस ट्रिक की सहायता से मुख्यतः कितने पॉइंट्स हम लोगों को याद हो गया कि डमकच नृत्य जो होता है इसे महिलाएं ढोल मादर बजाकर करती हैं, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे डेचका, करताल, बांसुरी, झांझ आदि बजाकर यह नृत्य को किया जाता है। वहीं महिलाएं से क्या हो जा रहा है, यानी कि यह नृत्य जो है यह स्त्री प्रधान है, यह महिला प्रधान नृत्य है, ठीक है। कब यह नृत्य होता है तो यह नृत्य शादी विवाह के अवसर में किया जाता है। कहाँ पे, तो आंगन में रात्रि में करती हैं महिलाएं, ठीक है। वहीं इस नृत्य के कई भेद हैं, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे जसपुरिया, असमिया, झुमटा आदि इस नृत्य के भेद हैं, ठीक है। तो इस ट्रिक की सहायता से हम लोगों ने डमकच नृत्य से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को याद कर लिया जो एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। तो चलिए अब आगे हम लोग झारखंड के अगले लोक नृत्य नटुआ नृत्य से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ट्रिक की सहायता से याद करते हैं। जैसे कि नटुआ में नट शब्द का अर्थ होता है नाचने वाला। क्या होता है? नाचने वाला, ठीक है। और पंच परगना क्षेत्र में, पंच परगना क्षेत्र में पुरुष, पुरुष नर्तक को क्या कहा जाता है? पुरुष नर्तक को कहा जाता है नटुआ, ठीक है। क्या कहा जाता है पुरुष नर्तक को? नटुआ कहा जाता है। ये पॉइंट्स भी आप याद रखेंगे, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और नटुआ नृत्य से रिलेटेड सारे महत्वपूर्ण पॉइंट्स को ट्रिक से याद करते हैं। जैसे कि हम लोग झारखंड के लोग हाइट में छोटे व्यक्ति पुरुष को क्या कहते हैं, तो नटुआ कहते हैं, नाटा कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ इस लाइन से क्या साबित होता है कि यह पुरुष प्रधान नृत्य है, क्योंकि हम लोग छोटे पुरुष को ही नटुआ कहते हैं, ठीक है। तो इससे रिलेटेड ट्रिक क्या है कि नाटा पुरुष महिला कपड़ा पहनकर नाच रहा था, नाटा पुरुष महिला कपड़े पहनकर नाच रहा था। वहीं नाटा से क्या हो गया हमारा, नाटा से साउंड आ रहा है नटुआ नृत्य के जैसा, नाटा नटुआ, ठीक है। वहीं पुरुष से हो गया यह नृत्य कैसा नृत्य है, यह पुरुष प्रधान नृत्य है, ठीक है। वहीं महिला कपड़े पहनकर से क्या हो गया, यानी कि यह नृत्य को कैसे करते हैं, तो पुरुष लोग महिला कपड़े पहनकर इस नृत्य को करते हैं, ठीक है। तो इस ट्रिक की सहायता से हम लोगों ने मुख्यतः दो पॉइंट्स को याद किया कि नटुआ नृत्य जो होता है यह पुरुष प्रधान नृत्य है। कैसा नृत्य है, तो पुरुष प्रधान नृत्य है, ठीक है। वहीं इस नृत्य में पुरुष जो होते हैं वह महिला कपड़े पहनकर डांस करते हैं, ठीक है। तो हम लोगों ने ट्रिक की सहायता से इस नृत्य से जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट हो सकते हैं उसे हम लोगों ने याद कर लिया, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं झारखंड के अगले लोक नृत्य क्या है, तो बाहा नृत्य, ठीक है। इस नृत्य से रिलेटेड हम लोग सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ट्रिक की सहायता से याद करेंगे। बाहा नृत्य को पढ़ने से पहले हम लोग सरहुल पर्व से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देख लेते हैं ताकि बाहा नृत्य को अच्छी तरह से समझा जा सके। जैसे सरहुल पर्व को मुंडा जनजाति, सरहुल पर्व को मुंडा जनजाति के लोग सरहुल ही कहते हैं। क्या कहते हैं? सरहुल ही कहते हैं। वहीं उरांव जनजाति की बात करें तो उरांव जनजाति सरहुल पर्व को खद्दी कहते हैं। क्या कहते हैं? खद्दी, ठीक है। वहीं संथाल जनजाति, संथाल जनजाति सरहुल पर्व को क्या कहते हैं? तो बाहा कहते हैं। क्या कहते हैं? बाहा कहते हैं। वहीं हो जनजाति सरहुल पर्व को सिर्फ बा कहते हैं, ठीक है। और एक बच गया हमारा खड़िया जनजाति, ठीक है। खड़िया जनजाति जो है वो सरहुल पर्व को जाकोर, जाकोर कहते हैं, ठीक है। तो इससे यह पता चलता है कि बाहा नृत्य जो है यह सरहुल पर्व में किया जाता है, ठीक है। और संथाल जनजाति सरहुल पर्व को ही बाह कहते हैं, ठीक है। तो यह नृत्य किस जनजाति में प्रसिद्ध होगा? तो संथाल जनजाति में, ठीक है। ये पॉइंट्स भी आपको याद करना है। तो चलिए हम लोग बाहा नृत्य से बचे हुए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ट्रिक की सहायता से याद करते हैं। तो जैसे कि जो भी व्यक्ति हमारे झारखंड में फर्स्ट टाइम प्रवेश करता है वह हमारे झारखंड के साल महुआ की खूबसूरती देख बाह बाह करने लगते हैं, ठीक है। तो इससे रिलेटेड ट्रिक है कि बाहर से आए हुए व्यक्ति हमारे साल महुआ का फूल देखकर बाह बाह करने लगते हैं। क्या देखकर बाह बाह करने लगते हैं? तो साल महुआ का फूल देखकर बाह बाह करने लगते हैं, ठीक है। तो बाह बाह हमारा कैसा साउंड कर रहा है? तो बाह बाह से हो जा रहा है हमारा बाहा नृत्य, ठीक है। वहीं साल महुआ फूल से क्या हो गया, यानी कि इस नृत्य में समारोह पूर्वक साल महुआ फूल का यूज किया जाता है, ठीक है। तो इस ट्रिक की सहायता से हम लोगों ने याद रखा कि बाहा नृत्य जो है यह सरहुल पर्व पर किया जाता है, यानी कि संथाल जनजाति सरहुल पर्व को ही बाह पर्व कहते हैं, ठीक है। तो यह बाह पर्व पर किया जाने वाला नृत्य है, इसीलिए इसे बाह नृत्य कहते हैं। वहीं संथाल जनजाति में यह नृत्य सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है, ठीक है। वहीं इस नृत्य में समारोह पूर्वक साल महुआ फूल का यूज किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, ठीक है। वहीं इस नृत्य में स्त्री पुरुष सामूहिक रूप से सम्मिलित होते हैं, ठीक है। तो ये थे बाह नृत्य से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसे हम लोगों ने ट्रिक की सहायता से याद कर लिया, ठीक है। कि ट्रिक क्या था कि साल महुआ का फूल देखकर बाह बाह करने लगते हैं जो भी व्यक्ति हमारे झारखंड में बाहर से प्रवेश करते हैं, ठीक है। तो बाह बाह से हमारा हो जा रहा था बाहा नृत्य और साल महुआ का फूल से हो जा रहा था साल महुआ फूल का यूज इस नृत्य में समारोह पूर्वक किया जाता है, ठीक है। वही यह नृत्य संथाल जनजाति में प्रसिद्ध है और इस नृत्य में स्त्री पुरुष सामूहिक रूप से सम्मिलित होते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं झारखंड के अगले लोक नृत्य क्या है, तो झूमर नृत्य। इस नृत्य से रिलेटेड ट्रिक है कि खेत में झूम झूम कर महिलाएं फसल काट रही थी। क्या ट्रिक है कि खेत में झूम झूम कर महिलाएं फसल काट रही थी, ठीक है। वहीं झूम झूम से क्या हो गया, तो झूम झूम से साउंड आ रहा है हमारा झूमर के जैसा, यानी कि झूम झूम से क्या हो गया, तो झूमर नृत्य, ठीक है। वहीं महिलाएं से क्या हो गया, तो महिलाएं से हो गया यह स्त्री प्रधान नृत्य है, ठीक है। वहीं फसल काट से क्या हो गया, यानी कि यह नृत्य को कब किया जाता है, तो फसल कटाई के वक्त या फसल कटाई के अवसर पर यह नृत्य किया जाता है, ठीक है। तो इस नृत्य से हम लोगों ने मुख्यतः दो पॉइंट्स को याद रखा कि झूमर नृत्य जो है यह स्त्री प्रधान नृत्य है। वहीं यह नृत्य कब किया जाता है, तो यह फसल कटाई के अवसर पर यह नृत्य किया जाता है, ठीक है। झूमर नृत्य के निम्नलिखित प्रकार हैं, कुछ प्रकार मैं बता दे रहा हूं, जैसे कि पहला है हमारा करिया झूमर, करिया झूमर, ठीक है। वहीं दूसरा है हमारा भिनसरिया, भिनसरिया नृत्य, ठीक है। वहीं तीसरा है हमारा पहिला पहिला सांझा, पहिला सांझा नृत्य, ठीक है। ये इत्यादि नृत्य झूमर नृत्य के ही प्रकार हैं, ठीक है। वहीं एक है हमारा इंपॉर्टेंट मर्दानी झूमर, ठीक है। जैसे कि नाम से ही पता है कि यह पुरुष प्रधान नृत्य है और इस नृत्य को विश्व स्तर पर पहुंचाने में मुकुंद नायक एवं उनके सहयोगियों का विशेष भूमिका रहा है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये हमारे मुकुंद नायक हैं। तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि मुकुंद नायक जो हैं वह किस नृत्य से संबंध रखते हैं, ठीक है। तो आंसर होना चाहिए आपका मर्दानी झूमर, ठीक है। और यह कई बार एग्जामों में पूछा जा चुका है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं झारखंड के अगले लोक नृत्य को, क्या है, घोड़ा नृत्य, ठीक है। तो घोड़ा नृत्य से रिलेटेड हम लोग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ट्रिक की सहायता से याद करते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा कि बारात घोड़ी पर आती है, ठीक है। तो ट्रिक क्या है हमारा इससे रिलेटेड कि बारात घोड़ी पर आती है, ठीक है। वहीं हमारा घोड़ी से क्या हो जा रहा है, तो घोड़ी से हो जा रहा है घोड़ा नृत्य। वहीं बारात से क्या हो जा रहा है, तो बारात में या बारात के अवसर में किया जाने वाला नृत्य। तो इस नृत्य से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं कि घोड़ा नृत्य जो है यह बारात के स्वागत करने के दौरान तथा मेले पर्व में भी इस नृत्य का प्रदर्शन किया जाता है या नृत्य किया जाता है, ठीक है। तो घोड़ा नृत्य से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हम लोगों ने ट्रिक की सहायता से याद कर लिया। ट्रिक क्या था हमारा कि बारात घोड़ी पर आती है, सिंपल सा बात है। घोड़ी से हो गया घोड़ा नृत्य और बारात से हो गया यानी कि बारात के स्वागत के दौरान तथा मेले पर्व त्यौहार में किया जाने वाला नृत्य। वहीं इस नृत्य में नर्तक जो होते हैं, नर्तक जो होते हैं कृत्रिम घोड़े के फ्रेम को रंगीन कपड़े से सजा देते हैं तथा उसमें घुसकर अपने कंधों से उसे लगा लेते हैं। उसके बाद नर्तक डांस करते हैं, नृत्य करते हैं, ठीक है। वहीं नागपुरी क्षेत्र में दुर्गानाथ राय घोड़ा नृत्य के लिए प्रसिद्ध है, तो ये नाम भी आपको याद रखना चाहिए। क्या? तो दुर्गानाथ राय। दुर्गानाथ राय का किस नृत्य से संबंध है? तो घोड़ा नृत्य से, ठीक है। तो ये थे घोड़ा नृत्य से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं झारखंड के अगले डोयोर नृत्य, ठीक है। तो डोयोर नृत्य से रिलेटेड हम लोग महत्वपूर्ण पॉइंट्स को ट्रिक की सहायता से याद करते हैं, ठीक है। तो जैसे कि आप लोगों ने देखा ही होगा, दरबान लोग डोर पे, दरबान लोग दरवाजे पे, डोर पे क्या लेके रहते हैं? तो हल्का डंडा लेके रहते हैं। आप लोगों ने यह देखा ही होगा, ठीक है। तो वहीं से रिलेटेड हमारा ट्रिक क्या हो जाता है कि डोर पर हल्का डंडा, डोर पर हल्का डंडा, ठीक है। डोर से कैसा साउंड निकल रहा है? तो डोर से साउंड निकल रहा है हमारा डोयोर नृत्य, एक जैसा साउंड है डोर डोयोर, ठीक है। वहीं हल्का से क्या हो गया? तो हल्का से हो गया हमारा हल्का नृत्य, यानी कि डोयोर नृत्य को हल्का नृत्य के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। वहीं डंडा से क्या हो गया? डंडा से हो गया कि डोयोर नृत्य जो होता है उसमें नर्तक डंडा लेके डांस करते हैं, डंडा लेके नृत्य करते हैं। तो ये थे डोयोर नृत्य से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। हम लोगों ने ट्रिक की सहायता से याद कर लिया। ट्रिक क्या था कि डोर पर हल्का डंडा, डोर से साउंड आ रहा है डोयोर नृत्य, हल्का से हो जा रहा है हल्का नृत्य, यानी कि डोयोर नृत्य को हल्का नृत्य की भी संज्ञा दी जाती है। वहीं डंडा से हो गया डंडा, यानी कि डोयोर नृत्य डंडा लेकर नर्तक इसमें डांस करते हैं, नृत्य करते हैं, ठीक है। तो इस ट्रिक की सहायता से कौन-कौन से पॉइंट्स निकले कि डोयोर नृत्य जो होता है या नृत्य को हल्का नृत्य के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, यानी कि डोयोर नृत्य को हल्का नृत्य भी कहा जाता है। यह नृत्य हल्का नृत्य का ही एक स्वरूप है, ठीक है। वहीं डंडा से हो गया कि डंडा लेकर डोयोर नृत्य किया जाता है। क्या होता है इसमें? नर्तक अपने कंधे पर एक-एक डंडा रखकर नृत्य करते हैं, ठीक है। वहीं यह नृत्य खड़िया जनजाति में विशेषकर प्रसिद्ध है। संथाल जनजाति भी इस नृत्य को करते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं झारखंड के अगले लोक नृत्य हल्का नृत्य को। जैसे कि मैंने कहा कि डोयोर नृत्य क्या है, हल्का नृत्य का ही एक स्वरूप है। हल्का नृत्य में क्या होता है, तो पुरुष महिलाएं दोनों भाग लेते हैं, पर दोनों अलग-अलग दल बनाकर नृत्य करते हैं। वहीं एक दल के नृत्य की समाप्ति के बाद ही दूसरा दल नृत्य करता है, दूसरा दल डांस करता है। यह नृत्य विशेषकर खड़िया जनजाति में प्रसिद्ध है। यह नृत्य में पाड़ू गीत गाया जाता है। कौन सा गीत गाया जाता है? तो पाड़ू, ठीक है, इसे भी आप याद रखें।
तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं झारखंड के अगले लोक नृत्य को। क्या है? नचनी लोक नृत्य। ठीक है, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि यह पेशेवर नृत्य होगा। हम लोग डांसर सबको नचनी कहते हैं और डांसर लड़का लड़की दोनों हो सकता है। मतलब नचनी नृत्य पेशेवर नृत्य है और यह स्त्री पुरुष दोनों करते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ट्रिक की सहायता से याद करते हैं। जैसे कि ट्रिक है कि कार्तिक और पूर्णिमा नाच रहे थे। कार्तिक और पूर्णिमा क्या कर रहे थे? नाच रहे थे। ठीक है, तो इससे क्या-क्या पॉइंट निकल के आता है? तो जैसे कि नाच से क्या हो जा रहा है? तो नाच से हो जा रहा है नचनी नृत्य। एक जैसा साउंड है, नाच नचनी। ठीक है, वहीं कार्तिक और पूर्णिमा से क्या हो जा रहा है? तो कार्तिक और पूर्णिमा से हो जा रहा है, यानी कि यह नृत्य कार्तिक पूर्णिमा में किया जाने वाला नृत्य है। तो क्या-क्या पॉइंट्स निकल के आया ट्रिक से कि नचनी नृत्य कार्तिक पूर्णिमा में किया जाता है तथा यह स्त्री पुरुष दोनों करते हैं और यह एक पेशेवर नृत्य है। ठीक है, नचनी नृत्य जो है यह क्या है? यह कार्तिक पूर्णिमा में किया जाने वाला नृत्य है और यह स्त्री पुरुष दोनों करते हैं। वहीं इसमें स्त्री डांसर को क्या कहा जाता है? तो नचनी कहा जाता है और पुरुष डांसर को क्या कहा जाता है? तो रसिक कहा जाता है। ठीक है, तो ये थे नचनी नृत्य से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। इससे अगर पूछा जाएगा तो बस इतना ही पूछा जाएगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है, मैंने अब तक जितने भी jssc ने प्रश्न पूछे हैं नृत्य से रिलेटेड, वो सारे प्रश्नों को एकत्रित करके देख लिया है और मैं वीडियो के अंत में कराने वाला भी हूं। ठीक है, और आप आसानी से उन सारे प्रश्नों को इस ट्रिक के सहायता से कर सकेंगे। तो नचनी एक पेशेवर नृत्य है, यह पॉइंट भी एक आपको याद रखना है। ठीक है, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं झारखंड के अगले लोक नृत्य जो कि इंपॉर्टेंट है, करम, जिसे कर्मा नृत्य भी कहते हैं। ठीक है, करम नृत्य कहें या कर्मा नृत्य कहें। ठीक है, कई कई बुकों में आपको करम नृत्य लिखा हुआ मिलेगा, कई कई बुकों में आपको कर्मा नृत्य लिखा हुआ मिलेगा। ठीक है, तो इस नृत्य से रिलेटेड ट्रिक है, जैसे कि एक लड़का लहसुन ले जा रहा था, तो क्या होता है, जैसे वो लड़का थोड़ा सा झुकता है, उसके थैले से आठ जोड़ी लहसुन गिर जाता है। उसके थैले से क्या होता है, आठ जोड़ी लहसुन गिर जाता है। तो इससे रिलेटेड ट्रिक क्या है हमारा कि आठ जोड़ी लहसुन झुकने के कारण गिरा। कैसे गिरा भाई? तो आठ जोड़ी लहसुन झुकने के कारण गिरा। ठीक है, वही देखिए कारण हमारा कैसा साउंड कर रहा है, तो कारण हमारा साउंड कर रहा है करम नृत्य, कारण करम। ठीक है, वहीं लहसुन हमारा साउंड कर रहा है लहुसा जैसा। लहसुन हमारा कैसा साउंड कर रहा है, लहुसा जैसा। ठीक है, यानी कि करम नृत्य के दौरान कौन सा गीत गाया जाता है, तो इस नृत्य के दौरान लहुसा गीत गाया जाता है, ठीक है। वहीं आठ जोड़ी से क्या हो गया कि यह नृत्य आठ जोड़ी में किया जाता है, यानी कि आठ स्त्री और आठ पुरुष के दल में नृत्य किया जाता है। तो इस ट्रिक से कितने पॉइंट निकलते हैं कि करम नृत्य में क्या होता है, इसमें नृत्य के दौरान लहुसा गीत गाया जाता है और इसमें आठ जोड़ी यानी कि आठ स्त्री और आठ पुरुष के दल बनकर नृत्य करते हैं, ठीक है। इस नृत्य के मुख्य दो भेद हैं, कौन-कौन से? तो देखिए, एक है खेमटा और एक है झिनसरी, ठीक है। झिनसरी को कहीं-कहीं आप देखे होंगे झिनसरिया लिखा हुआ, ठीक है। वहीं इस नृत्य को कब किया जाता है? तो इस नृत्य को कर्मा के पर्व पर, कर्मा के पर्व के अवसर पर किया जाता है, इसीलिए इस नृत्य को करम नृत्य या कर्मा नृत्य के नाम से जानते हैं। तो ये थे करम नृत्य से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि एग्जाम में अगर पूछा जाएगा तो इन्हीं पॉइंट्स से रिलेटेड पूछा जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं झारखंड के अगले लोक नृत्य माघे और गोंग नृत्य। ये दोनों नृत्य को एक ट्रिक की सहायता से याद करेंगे। वैसे ये दोनों नृत्य में कोई ज़्यादा पॉइंट्स याद नहीं करना है, ठीक है। तो जैसे कि आपने मोग वर्ड सुना ही होगा, जो व्यक्ति अपनी पत्नी से कुछ नहीं बोल पाता है, उसकी हाँ में हाँ मिलाता है, उसे मोग कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? बिहारी भाषा में मोग कहते हैं, ओके। तो जोरू का गुलाम को हम लोग बेसिकली मोग कहते हैं, ठीक है। और हम लोग जब भी दोस्त यारी में बैठे होते हैं तो एक व्यक्ति अगर चुप रहता है तो उसे हम लोग बेसिकली क्या कहते हैं, अरे मोग जैसा क्यों चुप हो, कुछ बोलो, ठीक है। तो इससे रिलेटेड ट्रिक है हमारा कि मोग जैसा गूंगा क्यों हो, मोग जैसा गूंगा क्यों हो। वहीं मोग से कैसा साउंड आ रहा है, तो मोग से आ जा रहा है हमारा माघे या माघे नृत्य, ठीक है। वहीं गूंगा से क्या हो जा रहा है, तो गूंगा से हो जा रहा है हमारा गोंग नृत्य, ठीक है। और वहीं हो से हो जा रहा है हो जनजाति, यानी कि माघे नृत्य, गोंग नृत्य किस जनजाति में प्रसिद्ध है, तो हो जनजाति में प्रसिद्ध है। हम लोगों ने इसे याद कैसे किया, तो ट्रिक है मोग जैसा गूंगा क्यों हो, मोग से हो गया माघे नृत्य, गूंगा से हो गया गोंग नृत्य और हो से हो गया हो जनजाति, यानी कि माघे नृत्य और गोंग नृत्य ये हो जनजाति में प्रसिद्ध है। वहीं माघे नृत्य कैसा नृत्य है, तो यह एक सामूहिक नृत्य है, ठीक है। और यह नृत्य कब किया जाता है, तो यह माघ पूर्णिमा में किया जाता है। कब, तो माघ पूर्णिमा में यह नृत्य को किया जाता है, ठीक है। वहीं गोंग से आप याद रखेंगे बस कि यह हो जनजाति से संबंधित है, ठीक है। तो ये थे माघे नृत्य और गोंग नृत्य से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं झारखंड के अगले लोक नृत्य दसई नृत्य, ठीक है। दसई नृत्य से संबंधित हम लोग सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ट्रिक की सहायता से याद करते हैं। तो जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा कि हमारे धोनी भाई 10 आईपीएल फाइनल खेल चुके हैं। कितना? तो 10, और उसमें से 5 जीत चुके हैं। ठीक है, तो इससे रिलेटेड ट्रिक क्या है कि एमएसडी ने 10 आईपीएल फाइनल खेला। कितना? एमएसडी ने 10 आईपीएल फाइनल खेला। ठीक है, वहीं देखिए 10 हमारा कैसा साउंड कर रहा है, तो 10 हमारा साउंड कर रहा है दसाई नृत्य जैसा, 10 दसाई। ठीक है, वहीं डी से क्या हो जा रहा है, तो डी से हो जा रहा है हमारा दशहरा पर्व, यानी कि दशहरा पर्व में दसई नृत्य किया जाता है। ठीक है, वहीं एस से क्या हो जा रहा है, तो एस पर हो जा रहा है संथाल। दसई नृत्य किस जनजाति में प्रसिद्ध है, तो यह संथाल जनजाति में प्रसिद्ध है। वहीं एम फोर क्या हो जा रहा है, तो एम से हो जा रहा है मेल, यानी कि दसई नृत्य मेल डोमिनेटेड यानी कि पुरुष प्रधान नृत्य है। ठीक है, तो बेसिकली हम लोगों ने इस ट्रिक की सहायता से कितने पॉइंट्स को याद रखा कि दसई नृत्य जो होता है यह कब होता है, तो यह दशहरा पर्व के समय होता है। ठीक है, वहीं दसई नृत्य किस जनजाति में प्रसिद्ध है, तो यह संथाल जनजाति में प्रसिद्ध है। वहीं दसई नृत्य कैसा नृत्य है, तो यह पुरुष प्रधान नृत्य है। ठीक है, वहीं इस नृत्य में पुरुष महिलाओं की वेशभूषा धारण करके नृत्य करते हैं। वहीं इस नृत्य के दौरान नर्तक लोगों के घर जाकर उनके आंगन में नाचते हैं तथा अन्न प्राप्त करते हैं। वहीं यह नृत्य दशहरा के प्रथम दिन से विजयदशमी तक किया जाता है। ठीक है, कब से कब तक, तो दशहरा के प्रथम दिन से। ठीक है, यानी कि फर्स्ट पूजा जिसे हम लोग कहते हैं। ठीक है, और कब तक किया जाता है, तो यह विजयदशमी तक किया जाता है। कब तक, तो विजयदशमी तक किया जाता है। ठीक है, तो ये थे दसई नृत्य से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। हम लोगों ने याद कैसे किया, तो हम लोगों ने एक ट्रिक की सहायता से सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को याद कर लिया। ट्रिक क्या था कि एमएसडी 10 आईपीएल फाइनल खेल चुके हैं, तो 10 से क्या हो जा रहा है, 10 से हो जा रहा है दसई नृत्य, डी से हो जा रहा है दशहरा पर्व यानी कि दसई नृत्य दशहरा पर्व के अवसर पर किया जाता है। वहीं एस से हो जा रहा है संथाल यानी कि संथाल जनजाति में यह प्रसिद्ध है। वहीं एम से हो जा रहा है मेल यानी कि यह पुरुष प्रधान नृत्य है। ठीक है, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं झारखंड के अगले लोक नृत्य टुसु नृत्य को। और टुसु नृत्य से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हम लोग ट्रिक की सहायता से याद करने की कोशिश करेंगे। जैसे महिलाएं सबकी आदत होती है कि किसी का भी बात हो ये किसी के भी कान में टुसक देगी, किसी की भी बात एकदम संक्रमण बीमारी के तरह वायरल कर देगी। ठीक है, तो इससे रिलेटेड ट्रिक क्या है कि टुसक कर महिलाएं बातों को संक्रमण की तरह फैला देती हैं।
टुसक कर महिलाएं बातों को संक्रमण की तरह फैला देती हैं। वहीं टुसक से क्या हो जा रहा है, तो टुसक से हमारा साउंड आ रहा है टुसु, टुसक टुसु, यानी कि टुसक से हो गया टुसु नृत्य। वहीं महिलाएं से क्या हो गया, तो महिलाएं से हो गया कि टुसु नृत्य जो है वह स्त्री प्रधान नृत्य है, ठीक है। वहीं संक्रमण हमारा कैसा साउंड कर रहा है, तो यह संक्रांति के जैसा साउंड कर रहा है, ठीक है। यानी कि टुसु पर्व मकर संक्रांति के अवसर पर टुसु के प्रतीक चोंडाल को चोंडाल को प्रवाहित करती है, इस अवसर पर यह नृत्य किया जाता है, ठीक है। तो बेसिकली इस ट्रिक की सहायता से हम लोगों ने कितने पॉइंट्स को याद किया टुसु नृत्य से रिलेटेड। तो टुसु नृत्य जो है यह किसके द्वारा किया जाता है, तो टुसु नृत्य महिला के द्वारा किया जाता है, यानी कि यह महिला प्रधान नृत्य है। और यह कब किया जाता है, तो यह मकर संक्रांति के दिन टुसु के प्रति, टुसु को तो आप लोग जानते ही होंगे कि इन्होंने अपनी सात्विक की रक्षा करने के लिए अपनी जान दे दी थी, ठीक है। तो टुसु के प्रति चोंडाल को चोंडाल को प्रवाहित करती है, इस अवसर पर महिलाएं सामूहिक रूप से यह नृत्य करते हैं, ठीक है। तो टुसु नृत्य से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट्स थे उसे हम लोगों ने ट्रिक की सहायता से याद कर लिया। अगर एग्जाम में कोई भी प्रश्न टुसु नृत्य से संबंधित पूछा जाता है तो इन्हीं पॉइंट्स से रिलेटेड पूछा जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं झारखंड के अगले लोक नृत्य जिसका नाम है दोंगेड़ नृत्य, ठीक है। दोंगेड़ नृत्य से रिलेटेड हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ट्रिक की सहायता से याद करते हैं। जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि शिकार यदि कोई व्यक्ति करता है तो उसे दौड़ धूप करना ही पड़ता है, एक जगह स्थिर रहकर शिकार नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड ट्रिक क्या है हमारा कि शिकार दौड़ेंगे तभी होगा। शिकार कब होगा भाई, तो शिकार दौड़ धूप करेंगे तभी होगा, शिकार दौड़ेंगे तभी होगा, ठीक है। वही हमारा यहाँ पे दौड़ेंगे कैसा साउंड कर रहा है, तो दौड़ेंगे हमारा साउंड कर रहा है दोंगेड़। कैसा साउंड कर रहा है, दोंगेड़, यानी कि दोंगेड़ नृत्य, ठीक है। वहीं शिकार से क्या हो गया, तो शिकार से हो गया शिकार, यानी कि दोंगेड़ नृत्य कब किया जाता है, तो यह नृत्य शिकार के अवसर पर किया जाता है, ठीक है। तो इस ट्रिक की सहायता से हम लोगों ने किस पॉइंट्स को याद रखा कि दोंगेड़ नृत्य जो होता है यह कब होता है, तो यह शिकार के अवसर पर होता है, ठीक है। वहीं यह नृत्य कैसा नृत्य है, तो यह नृत्य पुरुष प्रधान नृत्य है। बेसिकली शिकार तो पुरुष ही करते हैं, ठीक है। वहीं यह नृत्य किस जनजाति में प्रसिद्ध है, तो यह नृत्य संथाल जनजाति में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है, ठीक है। तो ये थे दोंगेड़ नृत्य से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसे हम लोगों ने एक सिंपल से ट्रिक से याद कर लिया। ट्रिक क्या था कि शिकार तो हम लोग हमेशा दौड़ के ही करते हैं, दौड़ेंगे धूपेंगे तभी तो शिकार होगा। तो दौड़ेंगे से क्या हो गया, दोंगेर नृत्य, और शिकार से हो गया शिकार, यानी कि दोंगेर नृत्य जो होता है यह कब होता है, तो शिकार के अवसर पर होता है। और शिकार कौन करेगा, तो शिकार पुरुष ही करता है बेसिकली, ठीक है। यानी कि यह नृत्य पुरुष प्रधान नृत्य है और यह संथाल जनजाति में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं झारखंड के अगले लोक नृत्य। अगला लोक नृत्य है हमारा सोहराई नृत्य। तो सोहराई नृत्य से रिलेटेड हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ट्रिक की सहायता से याद करते हैं। जैसे कि कोई अगर सो रहा हो तो उसे आप गीत गा के उठा सकते हैं, ठीक है। तो इससे रिलेटेड ट्रिक क्या है हमारा कि सो रही है गो साले में चुमावड़ी गीत गा के उठा दो। ट्रिक क्या है, सो रही है गोशाले में चुमावड़ी गीत गा के उठा दो, ठीक है। वहीं देखिए सो रही है हमारा कैसा साउंड कर रहा है, तो सो रही है हमारा साउंड कर रहा है सोहराई, सोहराई नृत्य के जैसा, ठीक है। वहीं गोशाले से क्या हो गया, तो गोशाले से हो गया गोशाले, मतलब यह नृत्य गोशाले में पूजा के वक्त किया जाता है, ठीक है। वहीं देखिए चुमावड़ी हमारा कैसा साउंड कर रहा है, चुमावड़ी गीत के जैसा, यानी कि इस नृत्य के दौरान चुमावड़ी गीत का गायन होता है, ठीक है। तो बेसिकली हम लोगों ने इस ट्रिक की सहायता से कौन से पॉइंट याद रखे, तो जैसे कि सोहराई नृत्य जो होता है कब होता है, तो यह गोशाले में पूजा के वक्त किया जाता है। वहीं इस नृत्य के दौरान कौन सा गीत गाया जाता है, तो इस नृत्य के दौरान चुमावड़ी गीत का गायन होता है, ठीक है। तो इस ट्रिक की सहायता से हम लोगों ने ये दोनों पॉइंट्स को याद कर लिया। ट्रिक क्या था कि सो रही है गोशाले में चुमावड़ी गीत गा के उठा दो। सो रही है से हो गया हमारा सोहराई नृत्य, एक जैसा साउंड है, सो रही है सोहराई, ठीक है। वहीं गोशाले से हो गया गोशाले में पूजे के वक्त किया जाने वाला नृत्य है सोहराई, ठीक है। वहीं चुमावड़ी से हो गया कि इस नृत्य के दौरान चुमावड़ी गीत का गायन होता है, ठीक है। वहीं इस नृत्य के दौरान पुरुष गाय जमाव गीत गाकर नाचते हैं, ठीक है। और यह नृत्य संथाल जनजाति में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध भी है, ठीक है। तो ये थे सोहराई नृत्य से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि एग्जाम में अगर पूछा जाएगा तो इन्हीं पॉइंटों से पूछा जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं झारखंड के अगले लोक नृत्य जो कि है अग्नि नृत्य, ठीक है। तो इस अग्नि नृत्य से रिलेटेड हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ट्रिक की सहायता से याद करने की कोशिश करते हैं। तो जैसे कि आप देखे ही होंगे कि अग्नि पूजा पाठ पंडा पुजारी लोग करते हैं, ठीक है। तो इससे रिलेटेड ट्रिक क्या है कि अग्नि पूजा पंडा कराते हैं। अग्नि पूजा कौन कराते हैं, तो अग्नि पूजा पंडा कराते हैं, ठीक है। अग्नि से साउंड आ रहा है अग्नि जैसा, यानी कि अग्नि नृत्य, और, और पंडा हमारा कैसा साउंड कर रहा है, तो मंडा के जैसा, यानी कि मंडा पर्व, ठीक है।
तो अग्नि नृत्य कब किया जाता है? तो मंडा पर्व के अवसर पर इस नृत्य को किया जाता है, ठीक है। तो इस ट्रिक की सहायता से हम लोगों ने किन पॉइंट्स को याद किया कि अग्नि नृत्य जो है यह मंडा पर्व के अवसर पर किया जाता है, ठीक है। वहीं इसमें क्या होता है? इसमें सील की पूजा की जाती है, ठीक है। तो ये थे अग्नि नृत्य से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। इसे हम लोगों ने ट्रिक की सहायता से याद कर लिया। ट्रिक क्या था कि अग्नि पूजा पंडा कराते हैं। बेसिकली अग्नि पूजा कौन कराते हैं? तो पंडा कराते हैं। अग्नि से क्या हो गया? तो अग्नि से हो गया अग्नि नृत्य, और पंडा हमारा साउंड कर रहा है मंडा जैसा, और मंडा क्या होता है? मंडा पर्व है। तो यह अग्नि नृत्य कब किया जाता है? तो मंडा पर्व के अवसर पर किया जाता है और इसमें सील की पूजा की जाती है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं झारखंड के अगले लोक नृत्य जिसका नाम है अगनाई नृत्य, ठीक है। तो अगनाई नृत्य से रिलेटेड महत्वपूर्ण पॉइंट्स को हम लोग ट्रिक की सहायता से याद करने की कोशिश करते हैं। जैसे कि एक पूजा नाम की लड़की सज के आंगन में क्या कर रही थी? नृत्य कर रही थी, ठीक है। तो इससे रिलेटेड ट्रिक क्या है हमारा कि पूजा सज के आंगन में नृत्य कर रही थी। पूजा सज के आंगन में क्या कर रही थी? नृत्य कर रही थी। वहीं आंगन हमारा कैसा साउंड कर रहा है? तो आंगन से हमारा हो जा रहा है यहाँ पे अंगनाई नृत्य। क्या हो जा रहा है? अंगनाई नृत्य, ठीक है। वहीं सज से हमारा क्या हो जा रहा है? तो सज से हो जा रहा है हमारा सदान, यानी कि यह नृत्य सदानों में प्रसिद्ध है, ठीक है। वहीं पूजा से हो जा रहा है पूजा के अवसर में, ठीक है, यानी कि यह नृत्य पूजा के अवसर पर किया जाता है, यानी कि धार्मिक नृत्य है, ठीक है। तो इस ट्रिक की सहायता से हम लोगों ने कितने पॉइंट्स को याद रखा? तो यह अग्नई नृत्य जो है यह कहाँ पे किया जाता है? तो यह आंगन में किया जाता है, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि यह नृत्य आंगन में किया जाता होगा, ठीक है। वहीं यह नृत्य किसमें प्रसिद्ध है? तो यह नृत्य सदानों में प्रसिद्ध है। और यह नृत्य कब किया जाता है? तो यह पूजा के अवसर पर किया जाता है, ठीक है। वहीं अग्नाई नृत्य के कई प्रकार भी हैं, जैसे कि एक है हमारा चढ़नतरी, क्या है एक चढ़नतरी, ठीक है। वहीं दूसरा है हमारा रस क्रीड़ा, क्या है? रस क्रीड़ा, ठीक है। वहीं तीसरा है हमारा थड़िया, क्या है? थड़िया, ठीक है। वहीं चौथा है हमारा खेमटा, क्या है? खेमटा। तो ये अग्नई नृत्य के कुछ प्रमुख प्रकार हैं, ठीक है। तो ये थे अग्नई नृत्य से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स जिसे हम लोगों ने ट्रिक की सहायता से आसानी से याद कर लिया। ट्रिक क्या था हमारा कि पूजा सज के आंगन में नृत्य कर रही थी, ठीक है। वहीं आंगन से क्या हो जा रहा था? आंगन से हमारा साउंड आ रहा था अग्नाई जैसा, यानी कि अग्नाई नृत्य। और अग्नाई नृत्य कहाँ पे किया जाएगा? तो नाम से ही पता चल रहा है कि यह नृत्य आंगन में किया जाएगा। वहीं सज से क्या हो जा रहा है? तो सज से साउंड आ रहा है सदान जैसा, यानी कि यह नृत्य सदानों में प्रसिद्ध है। और यह नृत्य कब किया जाता है? तो यह नृत्य पूजा के अवसर पर किया जाता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं पूजा साउंड कैसा कर रहा है, तो पूजा के अवसर जैसा, ठीक है, यानी कि यह नृत्य पूजा के अवसर पर किया जाता है, ठीक है। तो ये थे अग्नय नृत्य से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं झारखंड के अगले लोक नृत्य कौन है, तो जतरा नृत्य और जादूर नृत्य। ये दोनों नृत्य को हम लोग एक ही ट्रिक की सहायता से याद करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो जैसे कि एक फिल्म एक्टर है जिसका नाम है राजकुमार राव, ठीक है। तो इससे रिलेटेड हम लोग का ट्रिक क्या है कि राजकुमार राव का जादू देखकर क्या बन गया, जतरा बन गया। राजकुमार राव का जादू देख जतरा बन गया, ठीक है। वहीं देखिए राव जो है कैसा साउंड निकल रहा है राव से, तो उरांव जैसा, राव उरांव, ठीक है। वहीं जादू से क्या हो गया हमारा, तो जादू हमारा साउंड कर रहा है जादूर नृत्य। जादू कैसा साउंड कर रहा है, तो जादूर नृत्य के जैसा, ठीक है। वहीं जतरा से क्या हो गया, तो जतरा से हो गया हमारा जतरा नृत्य। एक जैसा साउंड है, जतरा जतरा नृत्य, ठीक है। तो जादूर नृत्य जतरा नृत्य किस जनजाति में प्रसिद्ध है, तो उरांव जनजाति में प्रसिद्ध है, ठीक है। तो यहां से पॉइंट निकल के आता है कि जादूर नृत्य और जतरा नृत्य यह उरांव जनजाति में प्रसिद्ध है, यानी कि उरांव जनजाति के लोगों में यह फेमस है, ठीक है। अब आगे ये दोनों नृत्य से रिलेटेड हम लोग कुछ और पॉइंट्स को देखते हैं। जैसे पहले हम लोग जादू नृत्य से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखते हैं। जैसे इस नृत्य को नीर सुसन को भी कहा जाता है। वहीं इस नृत्य का आयोजन फाल्गुन यानी कि कोलोन सिंहबोगा पर्व के बाद सरहुल पर्व तक किया जाता है, ठीक है। वैसे तो यह महिला प्रधान नृत्य है, किंतु कहीं-कहीं महिला पुरुष दोनों भी नृत्य करते हैं, ठीक है। यह नृत्य उत्पादकता, ऊर्जा तथा मातृभूमि के प्रति आदर का प्रतीक है, ठीक है। वहीं यह नृत्य उरांव जनजाति में प्रसिद्ध है। ये पॉइंट्स को तो हम लोगों ने ट्रिक की सहायता से याद कर लिया था और यह प्रश्न कई बार पूछा भी गया है, ठीक है। तो इसे आप जरूर माइंड में याद रखें, ठीक है। तो चलिए अब जतरा नृत्य से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट डाउन करते हैं। जैसे कि जतरा नृत्य सामूहिक नृत्य है और यह नृत्य उरांव जनजाति में प्रसिद्ध है। इस नृत्य में स्त्री पुरुष हाथ पकड़कर नृत्य करते हैं, ठीक है। तो जादूर नृत्य और जतरा नृत्य से रिलेटेड हम लोगों ने पॉइंट्स को नोट डाउन किया, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे यह सेशन समाप्त होता है। हम लोगों ने झारखंड के जितने भी प्रमुख लोक नृत्य थे उसे ट्रिक की सहायता से याद किया, ठीक है। अब आगे हम लोग इन प्रमुख लोक नृत्य से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को करेंगे जो कि jssc cgl exam के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य सैनिक वेशभूषा में किया जाता है? ऑप्शन चार दिए गए हैं, पाइका नृत्य, फगुआ नृत्य, डोमकच नृत्य या कली नृत्य। तो पाइका नृत्य से रिलेटेड हम लोगों ने ट्रिक क्या याद रखा था कि पाई पाई जोड़कर, पाई पाई जोड़कर युद्ध के लिए, पाई पाई जोड़कर युद्ध के लिए किसने? तो राम ने। क्या खरीदा था? तो सैनिक वेशभूषा खरीदा था, सैनिक वेशभूषा खरीदा था, ठीक है। कहाँ से? तो रूस से। कहाँ से? तो रूस से, ठीक है। पाई पाई हमारा कैसा साउंड कर रहा है? तो पाई पाई हमारा साउंड कर रहा है पाई का नृत्य के जैसा। कैसा? तो पाई का नृत्य के जैसा, ठीक है। वहीं सैनिक वेशभूषा से क्या हो जा रहा था? तो पाई का नृत्य जो है वह सैनिक वेशभूषा में किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आंसर होगा? ऑप्शन ए, पाइका नृत्य, ठीक है। किस नृत्य को सैनिक वेशभूषा में किया जाता है? तो पाइका नृत्य को, ठीक है। वहीं अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य में मुखौटा का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन चार दिए गए हैं, पाइका नृत्य में, फगुआ नृत्य में, डोमकच नृत्य में या छऊ नृत्य में। तो छऊ नृत्य से रिलेटेड हम लोगों ने ट्रिक क्या याद रखा था कि एक टीचर जो थे वह कड़ी धूप में एक स्टूडेंट को कथा पढ़ा रहे थे, तो स्टूडेंट अपने टीचर से कहता है कि सर, केले का जो पत्ता होता है वह बड़ा होता है साइज में, तो उसका मुखौटा, उसका मुखौटा अच्छा क्या देगा? अच्छा छाया देगा, ठीक है। तो छाया से क्या हो जा रहा था हमारा? छाया से हो जा रहा था छऊ नृत्य, एक जैसा साउंड है, छाया छऊ। वहीं मुखौटा से हो जा रहा था मुखोटा, यानी कि छऊ नृत्य जो है वह कैसे किया जाता है? तो मास्क पहनकर किया जाता है, मुखौटा पहनकर किया जाता है, ठीक है। तो इस प्रश्न का आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, ठीक है। वहीं सरायकेला से क्या हो जा रहा था कि छऊ नृत्य का जन्म कहाँ से हुआ है? तो सरायकेला से हुआ है, ठीक है। तो मुखौटा का प्रयोग कर कौन सा नृत्य किया जाता है? तो छऊ नृत्य, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, दसई नृत्य किस पर्व के अवसर पर किया जाता है? ऑप्शन चार दिए गए हैं, मकर संक्रांति, होली, दशहरा या इनमें से कोई नहीं। तो दसई नृत्य से रिलेटेड हम लोग का ट्रिक क्या था कि एम एस डी अब तक कितने आईपीएल फाइनल मैच खेल चुके हैं? तो दस, आप लोगों को पता ही होगा। और दस आईपीएल फाइनल में से उन्होंने पांच जीत भी रखा है, ठीक है। तो वहीं देखिए दस हमारा कैसा साउंड कर रहा है? तो दस हमारा साउंड कर रहा है दसई जैसा, यानी कि दसई नृत्य के जैसा, ठीक है। वहीं डी से क्या हो जा रहा है? तो डी से हो जा रहा है दस हरा जैसा, यानी कि दशहरा पर्व के जैसा, ठीक है। वहीं एस से क्या हो जा रहा है? तो एस से हो जा रहा था हमारा संथाल, ठीक है। और एम से हो जा रहा था मेल, यानी कि पुरुष प्रधान, ठीक है। तो दसई नृत्य किस पर्व के अवसर पर किया जाता है? तो दशहरा पर्व के अवसर पर। किस जनजाति में यह फेमस है? तो संथाल जनजाति में। और यह किस प्रकार का नृत्य है? तो यह पुरुष प्रधान नृत्य है। तो हमारा आंसर क्या होगा? तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन डी, दशहरा, ठीक है। वहीं देखिए अगला प्रश्न है, बारात के स्वागत में किया जाने वाला नृत्य है।
ऑप्शंस चार दिए गए हैं, पाइका, फगुआ, डोमकच और घोड़ा नृत्य। ठीक है, देखिए देखिए यहाँ पे एक वर्ड है बारात, और हम लोग सभी जानते हैं कि बारात घोड़ी पर आती है। ठीक है, बारात घोड़ी पर आती है, और घोड़ी हमारा कैसा साउंड कर रहा है, तो घोड़ी से हो जा रहा है घोड़ा नृत्य। ठीक है, और वहीं बारात से हो जा रहा है बारात, यानी कि घोड़ा नृत्य कब किया जाता है, तो बारात के स्वागत में किया जाता है। ऑप्शंस क्या होगा हमारा, ऑप्शन डी घोड़ा नृत्य। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य डंडा लेके किया जाने वाला नृत्य है? ऑप्शंस चार दिए गए हैं, टीसू नृत्य, डोमकच नृत्य, घोड़ा नृत्य या डोयोर नृत्य। ठीक है, तो जैसे कि हम लोगों को पता है कि डोर पर यानी कि दरवाजे पर दरबान हल्का डंडा लेके रहते हैं। ठीक है, और उसी से रिलेटेड ट्रिक क्या था हमारा कि डोर पर क्या, डोर पर हल्का हल्का डंडा, डोर पर हल्का डंडा। ठीक है, डोर से क्या हो जा रहा था, तो डोर से हो जा रहा था डोयोर नृत्य, और डंडा से हो जा रहा था डंडा। ठीक है, यानी कि डोयोर नृत्य कैसे किया जाता है, तो डंडा लेकर किया जाता है। इस पॉइंट से तो हम लोग यह निकाल सकते हैं। वहीं डोयोर नृत्य को हल्का नृत्य के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो इस प्रश्न का आंसर क्या होगा, इस प्रश्न का आंसर होगा ऑप्शन डी डोयोर नृत्य। ठीक है, वहीं आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, अग्नि नृत्य किस पर्व के अवसर पर किया जाता है? ऑप्शंस चार दिए गए हैं, मकर संक्रांति पर, मंडा पर्व, दशहरा पर्व पर, या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो जैसे कि हम लोगों को पता है कि अग्नि जो पूजा कराते हैं वह पंडा होता है। अग्नि पूजा कौन कराता है, तो पंडा होता है। ठीक है, वहीं पंडा हमारा कैसा साउंड कर रहा है, तो पंडा हमारा साउंड कर रहा है मंडा के जैसा, मंडा पर्व के जैसा, और अग्नि से हो जा रहा है अग्नि नृत्य, अग्नि नृत्य। ठीक है, यानी कि अग्नि नृत्य कब होता है, तो मंडा पर्व पर होता है। ठीक है, तो इस प्रश्न का आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी। ठीक है, मंडा पर्व। ठीक है, अग्नि नृत्य किस पर्व के अवसर पर किया जाता है, तो मंडा पर्व पर किया जाता है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय झारखंड।